हमें ये पता नहीं था कि यूपीए के गठबंधन के मित्र के भ्रष्टाचार के कारनामे इतने तेजी से खुलते रहेंगे कि हमें उसमें कई बार प्रेस करना पड़ेगी। एक प्रक्रिया शुरू हुई लालू जी और शहाबुद्दीन की बातचीत पर, जिस पर प्रेस किया हम लोगों ने, राष्ट्रीय विषय बना। हमारे मित्र सुशील मोदी ने लालू के परिवार के विषय में कई चर्चाएं की जो राष्ट्रीय विषय बना। आज एक चैनल टाइम्स now ने भी एक विस्तार से कल विषय को रखा। अब उसमें और परतें आ रही हैं। और जब भी मैं कानून मंत्रालय से पार्टी की ओर से प्रेस करने आ रहा था तो अनिल बलूनी ने बताया कि नेशनल हेराल्ड केस में भी दिल्ली हाई कोर्ट ने कार्रवाई का निर्देश दे दिया है इनकम टैक्स को। लेकिन आज थोड़ी मैं पीड़ा से एक बात शुरू कर रहा हूं। आप सबों को पता है कि Lalu Prasad ji के घोटालों को एक्सपोज करने में मेरी कुछ भूमिका रही है। चारा घोटाले का केस मैंने ही बहस किया था पीआईएल को। सुशील मोदी, सरजू राय, शिवानंद तिवारी पिटिशनर थे। बाद में Nitish Kumar जी ने समता पार्टी बनाई और वो भी इसके साथ जुड़ गए। अब आज वो कहाँ है, उनकी मजबूरी है। मुझे लगा कि चारा घोटाले में सजा प्राप्त करने के बाद, गरीबों का चारा खाने के आरोप में पांच साल की सजा पाने के बाद Lalu Prasad ji थोड़ा सीखेंगे, थोड़ा सुधरेंगे। लेकिन ये तो अजीब पीड़ा की बात है कि जो काम उन्होंने किया, आज उनके परिवार के लोग उसको और योजनाबद्ध तरीके से परफेक्ट कर चुके हैं। It is indeed a matter of great agony and distress for the country that a leader who used to talk the language of the poor, as he claimed, for social justice, in spite of his conviction in a corruption case where he permitted swindling of public money meant for the poor, the Dalits and, uh, tribals. No lessons neither he learnt nor his family member learnt. And today, Lalu Prasad, in a way, represents the politics of Operation Loot. Lalu Prasad की राजनीति लूट की राजनीति बन गई है। ये बहुत ही पीड़ा की बात है। सबसे पहले उनकी पुत्री का संस्करण शुरू करते हैं। आपको मालूम है कि जिस तरह से और सिद्धांत बड़ा स्पष्ट है। अब उनके परिवार ने सीखा कि चारा घोटाला वगैरह करोगे तो उसमें दिक्कत होगी। जमीन बहुत फायदेमंद चीज होती है। कौड़ी के भाव में करोड़ों की जमीन ले लो। Grab land worth crores for a pittance. This was the new strategy adopted. अब यहां पर जो विस्तार से विषय आया है, अखबारों में भी छपा है कि बिजवासन का लैंड 50 करोड़ का 1 करोड़ 41 लाख में लिया। ये 1 करोड़ 41 लाख कहां से आया कि अपनी जो कंपनी थी, 4 कंपनी बनाई है Misa Bharti और उनके पति शैलेश ने, उसका शेयर उन्होंने वीरेंद्र जैन और एसके जैन को बेचा। और उसके बाद तुरंत में वही पैसा खरीदने में आता है। अब थोड़ा सा ये जो मिशेल पैकर्स है, एक बात मुझे और कहनी है आज कि जो फ्लाई बाय नाइट ऑपरेटर की कंपनियां होती हैं, इनका नाम बड़ा रोचक होता है। मिशेल पैकर्स और कुछ और नाम मैं बताऊंगा तो बड़ा आपको भी आश्चर्य लगेगा। उसका एक मैं कारण बता रहा हूं कि जो पटना में कंपनियां थी उनका भी मैं नाम देखता हूं, Delight Marketing, Fair Grow, AK Info System. तो जो हमारे वरिष्ठ पत्रकार यहाँ बैठे हैं उनको याद होगा कि जब बोफोर्स हुआ था तो उसमें भी एक से एक रोचक कंपनियां थी, फेयरफैक्स। हाँ? तो there is also a pattern of naming exotic names of the company which are fly by night operators. अब यहाँ जो पूरा मामला है ये आपको मैं बताना चाहता हूं कि 2002 में मिसाइल पैकर रजिस्टर होती है, 2006 में बिजनेस बंद कर देती है, 2008-9 में 26 पालम फार्म बिजवासन को लेती है 1 करोड़ 41 लाख में, और ये 10 रुपये के शेयर 90 रुपये ईच में वीके जैन, एसके जैन को बेच दिया जाता है। जो दोनों के खिलाफ काले धन में कार्रवाई हुई थी वो जेल गए थे। और फिर ये संपत्ति खरीदने के बाद 2009 में एक साल बाद उसको 1 रुपए में Misa Bharti उनके पति वापस ले लेते हैं।
तो एक वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट हमने सुना था, लेकिन वाड्रा मॉडल ऑफ डेवलपमेंट जो है वो सिर्फ उनके परिवार तक ही सीमित नहीं है। जो गठबंधन है ये ट्रेनिंग बाकी लोग भी ले रहे हैं, तो ये भी देश को जानने की ज़रूरत है कि कंपनी बनाओ, शेयर रखो, काम कुछ नहीं करो, ऑपरेशन कुछ नहीं करो, ऑपरेशन बंद कर दो, कंपनी के दस रुपए के शेयर दो लोगों को नब्बे रुपए में बेच दो, बड़ी संपत्ति लेकर के खरीद लो, पचास करोड़ की संपत्ति एक करोड़ इकतालीस लाख में ब्रिजवासन में, और उसके बाद ये भी नहीं कि शेयर के बेचने को कंप्लीट करो, वो दस रुपए का शेयर नब्बे रुपए में बिकता है और एक साल में एक रुपए में ये वापस खरीद लेते हैं। तो ये है Vadra model of development perfected by Misa Bharti and Lalu's company. ये पहली बात मुझे कहनी है। दूसरी बात मुझे कहनी है कि जो आर के के एच के होल्डिंग है, अनिल बलूनी ये बड़ा जोरदार नाम है, के एच के, हाँ कमाल है, फेयर फैक्स, के एच के, हाँ, मिशेल। आ, अब ये के एच के होल्डिंग क्या करते हैं? ये 2.8 करोड़ का फार्म हाउस जो है उससे भी बड़ा होगा, ये दस हजार अपना शेयर सिर्फ एक लाख में ट्रांसफर कर देते हैं। अब ये, और ये बात बहुत और महत्वपूर्ण है कि Misa Bharti अपने राज्यसभा के इलेक्शन के एफिडेविट में इन सारी बातों को छुपाती है। One thing you all need to understand that you are required to disclose your educational qualification and property, not only of you or your wife or a spouse, to enable the people to know, right to know. ये उसकी कहानी है। और आपने सारे तथ्यों को छुपा दिया। चैनल की हम तारीफ करेंगे, उन्होंने सच्चाई को सामने लाया है। अगर उस समय बताया होता तो सच्चाई पहले ही सामने आ जाती, लेकिन बात निकलेगी तो बहुत दूर तक जाती, इसलिए सच्चाई को बताया नहीं गया। पार्टी की ओर से हमें क्या कहना है मैं अंत में कहूंगा, लेकिन हमें एक बात और रोचक कहनी है। अब देखिए, पटना में एक डिलाइट मार्केटिंग है, प्रेमचंद गुप्ता जी ने उसको लालू जी के परिवार को गिफ्ट कर दिया एक प्रकार से, ऐसा लोग बोलते हैं। एक फेयर ग्रो है, एक एके इन्फो, इन्फो सिस्टम है, एक एबी एक्सपोर्ट्स है। अब ये सारे में कोई में अशोक बंतिया हैं, किसी में प्रेमचंद गुप्ता हैं, किसी में कोई ओम प्रकाश कत्याल हैं। ये सारी बातें मित्रवर सुशील मोदी ने बहुत विस्तार से रखी हैं, मैं उसको रिपीट नहीं करूंगा।
But there are two factors common in all these companies. Number one, there is no employee those companies. And number two, no business activity is going on. And number three, no turnover. No employee, no business, no turnover. Yet, property after property suddenly is being transferred to the Lalu Prasad family. ये चार में से तीन में राबड़ी देवी लगभग 80 परसेंट की शेयर है, 15 परसेंट तेजस्वी यादव की बात है। और एक बात हम कभी नहीं भूलें कि Lalu Prasad ji कन्विक्टेड हैं, but his two sons, one is a deputy chief minister holding a public office, other son is a minister holding a public office, and daughter is a Rajya Sabha MP holding a public office. ये तीन बात समझना बहुत जरूरी है। और Rabri Devi is also an MLC, तो होल्डिंग अ पब्लिक ऑफिस। और ये सब 2008-9 ये जो पूरा सिलसिला चल रहा है और जो बिहार में चल रहा है, the element of quid pro quo is very clear. Lalu Prasad was railway minister for good number of years, Rabri ji was the chief minister, and before that Lalu Prasad was the chief minister. तो ये स्पष्ट है कि मैं आपसे जानना चाहता हूं कि भारत की दानवीरों की परंपरा तो रही है, लेकिन ये दान तो हमने आज तक नहीं देखा कि कंपनी आपने बनाई और आपने करोड़ों की प्रॉपर्टी ओवरनाइट दे दी, जिस कंपनी का कोई काम नहीं है। और एक बात मैं बता दूं, सौ करोड़ की प्रॉपर्टी यहां पर है मीसा और उनके पति की, और जो पटना में सारी जमीन दी गई हुई है, ये कुल हजार करोड़ का मामला बनता है। जो पटना में मॉल बन रहा है 7.5 लाख स्क्वायर फीट पर, वो पटना से जुड़े पत्रकार जानते होंगे, बेली रोड पर है और बिहार का सबसे बड़ा मॉल है, वेरी कॉस्टली प्रॉपर्टी। जो दिल्ली की प्रॉपर्टी है उसके बारे में हम अपेक्षा करेंगे कि भारत सरकार उचित कार्रवाई करेगी, हमारी अपेक्षा है। लेकिन एक सवाल हमें Nitish Kumar से भी पूछना है। बिहार में एक स्पेशल कोर्ट एक्ट है, आपको मालूम है, जिसके अंतर्गत करप्शन की कार्रवाई का प्रावधान है और इल गॉटन प्रॉपर्टी के कन्फिस्केशन का भी प्रावधान है। There is a proper special court act in Bihar where under ill-gotten property can be confiscated by the government apart from prosecuting the corrupt officer. और आपने देखा होगा Nitish Kumar जी ने उसको दिखाने की कोशिश की कि किसी शिक्षक, किसी एक्साइज इंस्पेक्टर का मकान जब्त कर लिया गया, एक किसी और रोड कंस्ट्रक्शन के पदाधिकारी का मकान जब्त कर लिया गया, अच्छी बात है। Nitish Kumar जी, आपसे भाजपा एक सवाल पूछना चाहती है। इस तरह से ओवरनाइट आपके उप मुख्यमंत्री जी और आपके मंत्रिपरिषद के एक सदस्य पैसा कमाकर जमीन बड़ी बड़ी करोड़ों की संख्या में ले रहे हैं, क्या इस मामले में आपकी सरकार स्पेशल कोर्ट एक्ट के अंतर्गत कार्रवाई करेगी और इस संपत्ति को जब्त करेगी? हम अपेक्षा करेंगे यह होना चाहिए। The BJP would demand from Nitish Kumar, please start action under the Special Court Act meant to curb the corrupt, which also entails a provision of confiscating the property, of confiscating the property of his deputy chief minister, his minister and the former chief minister. एक बात तो मैं ये कहना चाहूंगा, हम इलेक्शन कमीशन से अपील करेंगे कि मीसा ने तथ्यों को छुपाया है। It is not only misrepresentation, but it is a serious issue bordering on the crime as well. मैं देश का कानून मंत्री हूं, इससे अधिक कुछ नहीं बोलना चाहूंगा, लेकिन ये अपेक्षा अवश्य होगी कि इलेक्शन कमीशन को जब ये पब्लिक डोमेन में विषय आ गया है तो Misa Bharti को नोटिस करना चाहिए और उचित कार्रवाई करनी चाहिए। And misrepresentation in your election affidavit designed to conceal real fact has serious implications. This the courts and the Supreme Court has already explained over the years. तो ये हमारी अपेक्षा होगी। मित्रों, मुझे एक अंतिम बात कहनी है, फिर आपके हम सवाल लेंगे। मैं फिर कह रहा हूं, जो पुराने एलिगेशंस पब्लिक डोमेन में है उसको मैं दोहरा नहीं रहा हूं, आप सभी जानते हैं, कई ने प्रोग्राम को चलाया भी है। ये जो भाई इस गठबंधन का नाम क्या है जो बन रहा है हमारे खिलाफ, उसका कोई नाम है क्या? महागठबंधन है क्या? क्यों भाई, महा है? ये कौन सा महागठबंधन है? क्या ये भ्रष्टाचार को बचाने वालों का गठबंधन है? The BJP would like to know what is this Mahagathbandhan. It is a gathbandhan to protect the corrupt, to give a cover to the rank corruption of its constituents. ये हम जानना चाहते हैं। और क्या सेक्युलरिज्म के नाम पर भ्रष्टाचार, रैंक भ्रष्टाचार, नग्न भ्रष्टाचार को कवर किया जाएगा? The BJP would like to ask today from the likes of Sitaram Yechury's and the Sharad Yadavs, Are they going to keep completely silent? मैं ये सवाल सोनिया गांधी के बारे में भी पूछना चाहता था, लेकिन आज कोर्ट ने नेशनल हेराल्ड केस में उनके अकाउंट के भी इनकम टैक्स जांच के आदेश दे दिए और उनके वकील कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। पहले भी गए थे, जाएं, मुझे क्या कहना है, तो अधिकार है। But there is a serious ethical and moral angle. There is an important question of political propriety. देश लोकतंत्र में लोकतंत्र लोक लाज से चलता है। राजनीति में सुचिता बहुत जरूरी होती है। तो क्या ये महागठबंधन के महान जो नायक लोग जुटे हुए हैं, इतनी बड़ी हार पर हार, हार से सबक नहीं ले रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार के प्रति विश्वास इसलिए है कि ये सरकार ईमानदारी से चलती है, फैसले ईमानदारी से होते हैं और जनता के मन में ये विश्वास होता है कि नरेंद्र मोदी की अगुवाई में भारत में सुचिता आ रही है। इसे समझ नहीं रहे हैं, लेकिन रोज बरोज महागठबंधन के महानायकों के संबंध में भ्रष्टाचार की महाखबरें आ रही हैं, तो इसका उत्तर भी उन्हें ही देना है। That's all from my side. I am open to questions.
Sir एक सवाल है।
आप टेक ओवर करिए अब आप।
सर, शरद यादव ने अपनी सफाई में कहा कि क्यों बार बार Lalu Yadav उनके परिवार के भ्रष्टाचार को इस तरह उभारा जा रहा है, देश में भ्रष्टाचार के बहुत सारे और मामले भी हैं, एक तरह से उन्होंने भी सफाई दी इस बार।
तो शरद यादव ये बताएं कि क्या लालू जी का भ्रष्टाचार खत्म हो गया? और लालू जी का भ्रष्टाचार बार बार होता है ना, मैंने शुरू किया ना कि वो चारा घोटाले में सजायाफ्ता हैं, बेटे, पत्नी, दूसरे बेटे या बेटी, तो इसका उत्तर शरद जी को देना पड़ेगा।
Two questions. Number one, the documents also show that this company, Michelle Packers, uh, had given a registered address of 25 Tughlaq Road, the residence that was given to Lalu Yadav as his railways minister. So Lalu had given this particular address for his own company and a company in which uh, Misa Bharti is a director. The second question, RJD is now coming out and attacking, like shooting the messenger by calling it a supari journalism and also saying that it is an uh, entire uh, uh, attempt by the BJP to malign the image of non-BJP leaders.
Well, first of all, India is a democracy and every newspaper and uh, news channels have got the right to expose impropriety of any, but obviously it has to be based upon tangible evidence. जहां तक सुपारी जर्नलिज्म का सवाल है, ये भारत की राजनीति का एक नया शब्द है, बड़ा रोचक लगा मुझे अनिल बलूनी, सुपारी जर्नलिज्म।
क्या आरजेडी के लोग में राजनीतिक सुचिता कुछ बची है कि नहीं बची है? वैसे मुझे याद आ रहा है कि जब मैं चारा घोटाले में हम लोग एक्सपोजर में लगे थे नब्बे के दशक में, तब भी ऐसी ही बातें कहा करती थी कि गरीबों के हित की लड़ाई लड़ने वालों के खिलाफ कई शब्द होते थे। तो I don't take notice of that. It is one cry of desperation. As far as registering a company in the official residence of a minister, in my view, it is a case of gross impropriety. We get our bungalows to do our job as a minister or as a MP. It cannot be used for commerce. I am very clear. It should not be used for commerce.
Delhi court has held that Young India has to face investigation and they have to explain the transaction.
नहीं, पहले मैं इस विषय पर ले लूं। हाँ, और कोई विषय जो मैंने विषय उठाए?
शहाबुद्दीन और लालू का जो टेप सामने आया था, इस पर Nitish Kumar और Lalu Yadav अभी भी चुप्पी साधे हुए हैं इस मामले पे।
मैंने सुना था कि नीतीश जी का गला बोला, उन्होंने कहा था कि ज़्यादा बोलने से गला खराब हो जाता है।
हम्म।
अ, लेकिन नीतीश जी, आपने भारत की राजनीति में जो अपनी राजनीति के बारे में हमेशा बात कही है, तो आप सुचिता की बात करते हैं, आपका नाम सुशासन बाबू रहा है, तो खराब गला में देश में अच्छी दवा मिलती है, कई प्रकार का टॉन्सिल्स आता है, ये स्ट्रेप्सिल्स हैं, बाकी हैं, तो उसको खा लीजिए और गला को ठीक कर लीजिए। हाँ,
मनोज जी।
सुशील मोदी जी ने कहा था कि अगर Nitish Kumar लालू का साथ छोड़े तो हम समर्थन देने को विचार क्या भाजपा?
देखिए, इस पर मुझे कोई कमेंट नहीं करना है। मैंने पहले भी कहा था, Nitish Kumar स्वयं हमें छोड़कर गए थे, हमने उनको नहीं छोड़ा है, इसलिए। और वो पूरी हमारे कई मित्र, मैं देख रहा हूं हमारे वरिष्ठ पत्रकार यहाँ बैठे हैं जो पटना गए थे जब भोजन कैंसिल हुआ था, उसके बाद की कहानी अब लंबी है, उसकी चर्चा करने की जरूरत नहीं है। वो इस, इस विषय पर कंप्लीट कर लूं और कुछ। चलिए अब दूसरा विषय क्विकली बताइए।
Sir, the court and the Young India one. The court has asked IT investigation to be done in Young India case and to explain the transaction. How big a blow is this for Congress?
We welcome this investigation. I think the complaint very clearly discloses as to how the whole transaction was done in a manner that the entire publication becomes a kind of a family concern. What could not be done or thought of even during the days of Jawaharlal Nehru was sought to be done. And how certain Congress chief ministers were more than obliging, keen to oblige with bid property also. Um, those are matters of investigation by the tax. We are happy with the order.
Sir ये
यंग इंडिया के बारे में जो कोर्ट का निर्णय आया है उसका हम स्वागत करते हैं। ये खबरें बार-बार पब्लिक डोमेन में हैं कि किस प्रकार से एक अखबार को जो भारत की आज़ादी के आंदोलन से जुड़ा रहा है, एक परिवार की संपत्ति बनाने की कोशिश की गई है उनके शेयर पैटर्न को लेकर। शायद ऐसा नेहरू जी के समय में भी नहीं हुआ था। अब आज इनकम टैक्स के इन्वेस्टिगेशन को हाई कोर्ट ने हरी झंडी दी है, सुप्रीम कोर्ट में जाने का उनको अधिकार है, लेकिन मैं अपेक्षा करूंगा कि कांग्रेस के परिवार के मुखिया अपने हित में इनकम टैक्स से फेयर इन्वेस्टिगेशन कराने में मदद करें, ये हमारी अपेक्षा होगी।
आदित्य, आदित्य, एक मिनट, एक minute.
We have investigated at Republic in detail the nexus between the Lashkar-e-Toiba and their module in Kashmir. We have, uh, done a sting on various of their operatives and modules. Uh, will the BJP, BJP government really take action against it? Because these are the people who are paid from Pakistan for stone pelting incidents that we have seen over the last
Yes, we appreciate those sting operations and the government has taken notice of that also. But as far as action is concerned, you have seen the army chief saying very clearly and categorically that these actions will not go unpunished. Let us trust the leadership, the courage and strategic timing of our armed forces.
Purnima ji, Purnima ji.
क्या कहना है आपका? आप
सर, ये मोरारजी देसाई के शासनकाल में जमीन के डॉक्यूमेंटेशन के लिए पासबुक सिस्टम आने की बात हुई थी, उसके मैटर पर एक सरकार उस समय गिर गई थी। तो भारत सरकार अब जमीन का पासबुक सिस्टम करने जा रही है, जिसके चलते जो तथ्य छुपाता है इलेक्शन कमीशन से, वो सारा बात उजागर हो सके।
ये विषय पर वेंकैया जी से बात कर लीजिए, हाउसिंग मिनिस्टर हैं वो।
नहीं सर, जमीन वो तो गवर्नमेंट ऑफ
आप ओहो, आपने एक सवाल पूछा है, अब चालीस साल पहले कोई बात आई है, उसको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। हाँ, yes yes.
Sir, uh, are you, uh, is the establishment, uh, aware of the concerns that have been raised about the electronic voting machines? And, uh, uh, are you sort of dismissive of it, or what is, what exactly is the thinking?
As far as electronic voting machine issue is concerned, I understand the Election Commission is holding an all-party meeting today.
Yeah.
Okay. I don't wish to make any comment, okay. Except to repeat, Election Commission has said clearly that it is completely free from any tampering or kind of manipulation. But my, my concern is different. Why it is being raised only when they are losing with repeated regularity? That is one question. Yes.
Payal ji बताइए।
Sir, in continuation to what Aditya had asked for, I'm, I'm Payal from Republic TV. Uh, there are many who have come out and supported the politics over the entire issue, questioned the morale of the army, questioned the action of the Army. What do you have to really say? Because you know the true face of these Pak-sponsored people is now out uh, in the open, and there have been many who've questioned uh, the, the Indian establishment as well.
No, whatever the Pak establishment people are doing, it is a good exposure of them. As I said earlier, action will be taken by the armed forces. Let us trust them. These strategic issues I, I cannot and I should not talk publicly. But today I have to ask a question. What about the political leaders who go on making statements after statement, maintaining a silence over the gruesome killings of that Kashmiri army officer, young officer who was killed when he has gone to attend a marriage? And what about the human rights activists who keep on raising questions day in and day out, whether in Sukma or other places, they are maintaining a silence. This hypocrisy of human rights body and their patrons is equally shocking. That's all. Thank you.